Welcome and जय हिंद डियर फ्रेंड्स, मैं सौरभ यादव स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel join Indian navy पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस क्या करने वाले हैं, मेरे पास सुबह से आज बहुत ज़्यादा कॉल आ रहे हैं कि सर रिजल्ट नहीं आया अभी तक, आप बोले दस आठ या दस दिन में आ जाएगा, तो अभी तक रिजल्ट नहीं आया, दस दिन से ज़्यादा हो चुके हैं रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वैकेंसी रैली जो आ गई सर, इसका मतलब क्या, ये क्यों निकाली गई है, तो आ, आज की सारी चीज़ों पर बात करेंगे। आपको लॉलीपॉप क्या दे दिया गया है, बाकी जो आपका रिजल्ट डेट है वो कब तक आ सक, आ चुका आ सकता है, या आपकी जो कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है। देखो कट ऑफ रिगार्डिंग मैं स्पेशल वीडियो नहीं बनाना चाहता था, क्योंकि कट ऑफ का वीडियो मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुका हूँ। अच्छे तरीके से मैंने आपको शिफ्ट वाइज उसमें समझाया था कि कट ऑफ कितना रह सकता है। अब कुछ ज्ञानी लोग थे, उनको लग रहा था कि वो अभी भाई उनको लगेगा क्यों नहीं, ठीक है। जो कुछ ज्ञानी लोग हैं उनको लग रहा है कि कट ऑफ तीस नंबर जाएगा। अब भाई वो करके ही तीस नंबर तेईस नंबर का आए हैं तो उनको तो लगेगा ना कि तीस नंबर कट ऑफ जाएगा। अब वो कमेंट बॉक्स में अपना ज्ञान फैलते हैं तो उनको ज़्यादा देने से कुछ फ़ायदा नहीं है। आपको अगर आपने एग्जाम दिया था, स्टार एग्जाम दिया था, तो आपको खुद पता चल गया होगा, इतना टाइम मिला है बच्चों को, उसके बाद भी आ, पेपर का लेवल भी आसान था, ठीक है। फिर अट्ठाईस नंबर जाने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। अब कुछ लोग होते हैं जो कमेंट बॉक्स में ज्ञान देते हैं कि सर डीएफटी तो भी तो जुड़ गया है, ये हुआ है वो हुआ है, आपको कुछ नहीं पता, ये नहीं। अबे नहीं पता यार तो अपना ज्ञान अपने पास रखो ना, कमेंट बॉक्स में लिखने की क्या ज़रूरत है। आपका ज्ञान है तो अपने पास रखो, जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन बात करेंगे। अब तीस नंबर का तुम करके आए हो, तो इतना तो सोचो करो, शर्म करा, शर्म तो करो कि दस महीने से आप तैयारी कर रहे हो और तीस नंबर का करके आ रहे हो, उसके बाद बोल रहे हो कट ऑफ अट्ठाईस नंबर जाएगा, तुमने तो कट ऑफ बनानी है ना, ठीक है। तो मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, बस सिर्फ इतना बोल रहा हूँ कि यार जब पेपर का जब लेवल आसान आया तो कट ऑफ अपने आप ही इंक्रीज होगा, ठीक है। बाकी बच्चों इतने दिन से तैयारी कर रहे हैं, आपके सितंबर वाले जो एग्जाम होता है उसकी कट ऑफ क्यों डाउन रहती है, उसका रीज़न क्या है? उसकी कट ऑफ इसलिए डाउन रहती है क्योंकि जो ट्वेल्थ पास करके जो स्टूडेंट आते हैं वो पहली बार तो एग्जाम में बैठते हैं, उनको ज़्यादा कुछ पता नहीं होता है, तो बस वो लगाते जाते हैं आंसर्स को। वो जो बंदा पहली बार एग्जाम दे आप उससे पूछना, हंड्रेड में से आपको नब्बे बंदे यही बताएंगे कि सत्तर किए, पैंसठ किए, सत्तर किए, पैंसठ किए, भाई वो तो यही बोलेंगे क्योंकि वो पहली बार एग्जाम बैठे होते हैं, ठीक है। लेकिन अभी जो बच्चा इस बार एग्जाम बैठा हुआ है वो एक बार एग्ज़ाम दे चुका है। ज़्यादातर बंदा वो था जो एक बार एग्ज़ाम दे चुका था, वही तो था। इस बार अभी से, अभी आपके जो, जो ट्वेल्थ पास है वो तो इस एग्ज़ाम में भी बैठे नहीं है। तो जो बच्चे वो थे जो दो हज़ार उन्नीस के सितंबर वाले एग्ज़ाम में बैठे बैठे थे, ठीक है। तो यार वो थोड़े तो मैच्योर हो गए होंगे ना अब तक, इतने दिन से तैयारी कर रहे हैं, सारी चीज़ें हैं, तो उतने सपने छोड़ दो। देखो कट ऑफ मैंने आपको पहले भी बताया था, मैंने आपको फिक्स नहीं बताया था कि इतना रहने वाला है या इतना रहने वाला है। लास्ट वीडियो में भी आपको मैंने बोला था थर्टी थ्री से लेकर थर्टी सेवन, ना इससे कम रहेगा ना थर्टी सेवन से ज़्यादा जाएगा, ना थर्टी सेवन से ज़्यादा जाएगा ना थर्टी थ्री से कम रहेगा। कट ऑफ इन दो वैल्यूज़ के बीच में ही लाई करेगा, वरना जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन देखते हैं, ठीक है। किसी को फालतू जवाब देने से कोई बात होती नहीं है। अगर कमेंट बॉक्स में आप अपना ज्ञान फैलाना चाहें, मतलब आपको लग रहा हो, वैसे तो मुझे पता है ज़्यादातर मेरे फेवर में ही होंगे, ठीक है, लेकिन आपको लग रहा हो कि अब आप तीस तीस नंबर का करके आओगे तो डेफिनेटली लग रहा होगा आपको, ठीक है। तो वीडियो को डिसलाइक भी मार सकते हो आप, तो मार देना, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है। तो कट ऑफ तो उतना ही रहने वाला है, ठीक है। बाकी जब जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन बात करेंगे। सेकंड थिंग आती है आपकी, सेकंड थिंग आती है आपकी सर रिजल्ट कब तक आएगा।
देखो जब आप सी एस बी को कॉल करोगे, देखो मुझे यहाँ पर आपको सुनाने का कोई शौक नहीं है कि आपको मैं रिकॉर्डिंग करके सुनाऊँ, ये सुनाऊँ, वो सुनाऊँ। अगर आपको यकीन करना है देन करो, नहीं तो आप खुद कॉल कर सकते हो सी एस बी पर जाकर, ठीक है, मेल कर सकते हो उनको, तो उनका रिप्लाई यही आएगा कि ट्वेंटी सिक्स को आप रिजल्ट आ रहा है। लेकिन लास्ट जो दो तीन बार से क्या देखा गया है कि नेवी हो चाहे चाहे एयरफोर्स हो, वो क्या करते हैं, मान के चलो उन्होंने डेट अनाउंस की कि इस तारीख को सर आपका रिजल्ट आएगा, आप खुद एग्री करोगे देखो मेरी बात सुनने के बाद, तो रिजल्ट वो अनाउंस कर देते हैं सर इस तारीख को आपका रिजल्ट आएगा, लेकिन उससे एक दिन पहले ही रिजल्ट आया था। जैसे नेवी के एग्जाम का क्या था, उन्होंने 20 मार्च आपको बोला था रिजल्ट आएगा, लेकिन रिजल्ट आ गया था 19 को ही, यानी कि जिस डेट को बताते हैं उससे एक दिन पहले रिजल्ट आ जाता है। तो अभी आप जब आप मेल करोगे या कॉल करोगे तो आपको उनका रिप्लाई यही मिलेगा कि ट्वेंटी सिक्स को आ रहा है। तो मैं आपको यही बताऊंगा कि रिजल्ट आपका या तो 25 को आएगा या 26 को आएगा, तो 25 टू 26 आपका रिजल्ट आ जाएगा। बाकी अगर पीएफटी की बात करें तो पीएफटी की टेंशन मत लेना, दिसंबर के लास्ट वीक में स्टार्ट होने वाले हैं आपके पीएफटी, लास्ट बिल्कुल लास्ट में स्टार्ट होंगे, क्योंकि रैली भर्ती चलेगी ना बीच में, वो आपके लिए दिक्कत पैदा करेगी, यानी कि लास्ट में आपके पीएफटी स्टार्ट होने वाले हैं। बाकी आपकी जो रैली भर्ती है, ठीक है, ये आपको लड्डू क्या पकड़ा दिया गया है, क्या आपको ये लॉलीपॉप दे दी गई है। देखो सीधी बात है, दो बातें मेरी ध्यान से सुनना। अगर यहाँ अगर वो परसेंटेज देखो रैली भर्ती में वो क्या करते हैं, फिफ्टी परसेंट दे देते हैं कि फिफ्टी परसेंट हो भाई वो अप्लाई करो, भाई वो अप्लाई तो कर देगा, क्या उसका कॉल आएगा? नहीं आएगा, ठीक है, नहीं आएगा ना, तो फिर किस बेसिस पर आप सिलेक्शन कर रहे हो? या तो आप परसेंट के बेस पर करो, फिर टेस्ट मत लो। आप परसेंट का बीच में क्राइटेरिया रख रहे हो उसके बाद भी आप टेस्ट ले रहे हो, या तो फिर उसको बिल्कुल हटा दो, टेस्ट नहीं लोगे। जब आप टेस्ट ले रहे हो तो सबको मौका दो यार, सबको मौका दो ना, क्या दिक्कत है फिर? जब आप या तो फिर आपको दिक्कत आ रही थी कि आपको एक इंटेक कंप्लीट करना था तो यार थोड़ा वेट कर लेते। जो ये वाली वैकेंसी चल रही है इसमें आप थोड़े जो रैली की जो वैकेंसी है जो आपकी खाली आ रही है उसको इसमें बढ़ा देते और थोड़ा नेक्स्ट इंटेक में बढ़ा देते तो वैकेंसी भी बढ़ जाती, जिससे कट ऑफ थोड़ी डाउन जाती, तो आपके जो बंदे ज़्यादा सेलेक्ट हो जाते उसमें, ठीक है। ये इस ये इसे निकालने की क्या ज़रूरत थी, ठीक है। ये तो मतलब बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी है। अब वही है कि जो नकल से पास हो गया होगा, समझ रहे हो, जो नकल से पास हो गया, क्योंकि यूपी में बिहार में अब तो बंद है नहीं, बहुत नकल चलती है आपको पता है, ठीक है। तो जिसकी पिचासी नाइन्टी फाइव ऐसी परसेंट, नाइन्टी फाइव या नाइन्टी परसेंट है वो तो वही चले जाएंगे उसमें, उनको भले कुछ नहीं आता वो तो फिर भी जाएंगे। आपने देखा था ना रैली को पिछली बार बिहार में क्या हुआ था, पापा की परी, राहुल गांधी, मोदी साहब, तो सब उसमें अप्लाई थे, उनको तो पता ही नहीं कैसे किस तरीके से क्या कर रहे हैं ये लोग। मतलब ये तो मेरे दिमाग से बिल्कुल ही आउट चीज़ है, ये कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। क्योंकि देखो अगर आपके पास सेवेंटी परसेंट है, सेवेंटी फाइव परसेंट है तो बहुत कम चांस है कि आपका एडमिट कार्ड आएगा, आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। देखो सीधी बात मैं आपको बोल रहा हूँ। तो अब देखो ट्विटर कैंपेन चलाने से ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि हम लोगों की जो क्राउड है वो इतना नहीं है, एसएससी का क्राउड ज़्यादा बढ़ा हुआ है, एक्स वाई ग्रुप का क्राउड इतना नहीं है, तो मैं नहीं बोलूँगा आपको कि ट्विटर कैंपेन चलाओ, ये चलाओ, वो चलाओ। बाकी देख तो देखते हैं क्या होता है इसमें, ठीक है। बाकी अगर आपकी परसेंटेज नहीं है तो आप इस पर फोकस करना जो नेक्स्ट आने वाली है, ठीक है। फरवरी में उसकी टेंशन मत लेना, फरवरी लास्ट में आपका नेवी का एग्ज़ाम होगा तो होगा, वो फॉर्म फिलम फिलिंग में जो लेट हो रहा है वो उसको होने दो, उसकी टेंशन मतलब वो लेट हो रहा है क्योंकि आपका जो नेक्स्ट जो बैच था अगस्त वाला, जो कि आपकी मार्च में एग्ज़ाम हुआ था, जो अगस्त में बैच था, उसकी वजह से थोड़ा लेट हो गया है। इसकी आप टेंशन ना लो, ये आपके फरवरी के लास्ट में एग्ज़ाम होगा, मार्च में फिर से एक्स ग्रुप का एग्ज़ाम होगा, उस पर फोकस करो। इस पर फोकस ना ही करो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपकी नाइन्टी परसेंट है देन फोकस करो, लेकिन मुझे पता है ज़्यादा क्राउड वो है जिसकी नाइन्टी परसेंट नहीं है, दो चार ही बंदे होंगे जिनकी नाइन्टी परसेंट होंगे, तो उनके लिए तो ये भाई फ़ायदा है। लेकिन मैं आपको यही बोलूँगा, एयरफोर्स वालों को मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन यही बोलूँगा कि या तो आप परसेंट का क्राइटेरिया हटा दो, नहीं हटा दो फिर एग्जाम हटा दो। एक काम करो ना, आप परसेंट का क्राइटेरिया रख रहे हो उसके बाद भी आप एग्जाम ले रहे हो, भाई एग्जाम क्यों ले रहे हो फिर? एग्जाम ले रहे हो ना, फिर परसेंट हटा दो, फिर एग्जाम, फिर परसेंट का क्या मतलब है, फिर फिर सबको मौका दो, सबको तो पता चलेगा कुछ, ठीक है। तो यही वीडियो था, देखो मैं आपको कट ऑफ बता चुका था पहले ही, थर्टी थ्री लिख लेना, थर्टी थ्री से थर्टी सेवन इसके बीच में ही रहने वाली है, पहली बात, ठीक है। अब आपको ज्ञान फैलना हो तो फैल सकते हो बेशक कमेंट बॉक्स में, ठीक है। बाकी जो रिजल्ट डेट है वो आपकी रिजल्ट डेट मैं आपको बता चुका हूँ twenty five to twenty six, ये अभी एक्सपेक्टेड है ट्वेंटी फाइव टू ट्वेंटी सिक्स। मैं आपको आ, मैं थोड़ी रिजल्ट अनाउंस करने वाला हूँ तो मैं आपको बता दूँ, लेकिन हाँ जहाँ तक पता चला है कि twenty five to twenty six इतना ही आपका रिजल्ट आने वाला है स्टेट को, ठीक है। बाकी देखते हैं क्या होता है। रैली इस पर आपकी अगर नाइन्टी फाइव परसेंट है, एट्टी फाइव से एबव है, देन इस पर फोकस करना, वरना इस पर नहीं करना। सबसे ज़्यादा फोकस करना इस पर, अपना जो नेक्स्ट बैच है उसे स्टार्ट कर दो, तैयारी उसकी स्टार्ट कर दो। अगर आपका एग्ज़ाम अच्छा हुआ है, आपको लग रहा है कि आप इस रेंज से ऊपर जा रहे हो, देन फिजिकल स्टार्ट कर दो, बिल्कुल बिना टेंशन लिए हुए, ठीक है। तो बस इतना ही मुझे बोलना था। बाकी यूट्यूब पर मेरा भी चैनल है जिसका नाम है माई प्राइड डिफेंस एनडीए, जाकर सब्सक्राइब कर लेना। फुल ल्यूसेंट कराने का सोच रहा हूँ इसमें, ठीक है। फुल ल्यूसेंट का सॉल्यूशन मैं उसको प्रोवाइड कराऊंगा आपको उसमें। ज्वाइन Indian Navy चैनल पर नेवी की वैकेंसी के लिए स्पेशली आर एस अग्रवाल की बुक लगवाऊंगा। कल एक बंदा बोल रहा था सर आर एस अग्रवाल तो सबने लगा ली, सबने लगा ली यार, तुमने लगा ली होगी, सबसे नहीं लगाई है ना, तो उसे मैं आपको यहाँ पर लगवाऊंगा, इस चैनल पर लगवाऊंगा, ये भी अपना ही चैनल है। बाकी छोटा मेरा छोटा सा ही यार, उसे जाकर सब्सक्राइब कर लेना, थोड़ा मेरा सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। आपका तो कुछ खर्चा आने वाला नहीं है उसमें। माई प्राइड डिफेंस इंडिया नाम है, ठीक है। तो आई होप जो चीज़ें मैंने आपको बताई वो आपकी समझ में आ गई होंगी। कट ऑफ के लिए यहाँ वहाँ मत भागो, रिजल्ट के लिए मत भागो। अगर नंबर अच्छे आ रहे हैं देन फिजिकल स्टार्ट कर दो, नहीं अच्छे आ रहे हैं तो नेक्स्ट पर टारगेट करो, ठीक है। बैठो मत यार, बैठो मत, ठीक है। तो टेक केयर, बाय गाइस।